हेलो एंड वेलकम दोस्तों टू 5 मिनट Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है क्योंकि एक एल्गोरिदम मैं लेके आ गया हूं जो है आपके फिक्स्ड प्रायोरिटी एल्गोरिदम में शामिल, जिसका नाम है रेट Monotonic Algorithm. आज जिसे हम लोग समझेंगे फिक्स्ड प्रायोरिटी मतलब यहाँ पे जो आपकी प्रायोरिटीज हैं वो चेंज नहीं होने वाली डायनेमिकली, वो फिक्स्ड रहने वाली है। और task priority is fixed with respect to other task. I hope you are understanding. तो यहाँ पे आपकी डायनामिकली जो है प्रायोरिटी किसी भी टास्क की चेंज नहीं होती, वो वैसी ही रहती है, शुरुआत से अंतिम समय तक वैसी ही रहती है, चेंज नहीं होती, ठीक है। तो अभी उसे हम लोग समझेंगे एक Example के साथ इस एल्गोरिदम का इंप्लीमेंटेशन। अब जो इस एल्गोरिदम का कोर पार्ट है वो है कि असाइनिंग द प्रायोरिटीज, प्रायोरिटी कैसे असाइन की जाए ये समझना है हमें। तो उसके लिए यहाँ पे एक फंडा लिखा हुआ है मैंने, वो फंडा क्या है, rate is inverse of that of the period. मतलब क्या कि जो रेट है, किसका rate, rate of job release, rate of job release जो है it is inverse to your period. I hope you are understanding this thing and we are talking in terms of periodic task. हम्म, तो यहां पे रेट आपका इनवर्स है पीरियड का, तो उसे आप किस तरीके से एज अ कंक्लूडिंग स्टेटमेंट्स कैसे दे सकते हो कि अगर मेरा रेट ज्यादा है, if I am having a increasing rate, then higher the rate, higher the priority and lower the period. I hope you are understanding this thing. Okay, तो ये रेट और पीरियड जो है वो इनवर्स है एक दूसरे के, और रेट और प्रायोरिटी जो है वो एक दूसरे को इक्वल है, दैट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो रेट और प्रायोरिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल की तरीके से देख सकते हो, और रेट और प्रायोरिटी को डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की तरह आप देख सकते हो कि जैसे रेट बढ़ता है प्रायोरिटी बढ़ती है, पीरियड कम होता है, जैसे रेट कम होता है वैसे आपकी प्रायोरिटी भी लोअर होती है एंड पीरियड आपका बढ़ता है। इस तरीके से आप इसे देख सकते हो, समझ सकते हो। अब इस रिस्पेक्टिव फंडे को प्रैक्टिकली प्रॉब्लम के ऊपर कैसे इंप्लीमेंट किया जाए, जाना कैसे जाए, समझा कैसे जाए और सॉल्व कैसे किया जाए by using rate Monotonic Algorithm. Simple है, कुछ नहीं, ज्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। Example कुछ ऐसे आते हैं, तीन टास्क आपके सामने रख दिए, हम्म, और टास्क में दो दो टपल दे दिए हैं उस रिस्पेक्टिव टास्क के। ये कौन से टास्क है? पीरियोडिक टास्क है, ठीक है। अब यहाँ पे दो दो टपल्स उनके दे दिए हैं। टपल्स कुछ इस तरीके से है कि यहाँ पे अगर मेरा कोई टास्क है तो एक टास्क में बोला है, मतलब ये टपल्स क्या क्या है, एक पीरियड है और एक एग्जीक्यूशन टाइम है, कुछ इस तरीके से आपको दिया गया है। क्या दिया गया? कुछ इस तरीके से, दैट इज पीरियड क्या है उस टास्क का और उसका एग्जीक्यूशन टाइम कितना है, दैट इज कितने यूनिट्स ऑफ टाइम उसको एग्जीक्यूट करने के लिए लगने वाला है, वो ई से रिप्रेजेंट किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे पीरियड्स आपको मेंशन है 4, 5 एंड 20 लाइक दिस। तो अगर मैं इस फंडे के हिसाब से जाऊं तो मैं प्रायोरिटीज असाइन कर सकता हूं, ओके। सबसे कम प्रायोरिटी किसकी है? जिसका सबसे ज्यादा पीरियड है, और सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसकी है? जिसका सबसे कम पीरियड है। तो सबसे कम पीरियड वाला आंकड़ा टी वन है, it is nothing but the T one, correct.
टी वन के बाद कौन है? टी वन के बाद कौन है? You can see it is the T two, पाँच, तो यहाँ पे टी टू है। उसके बाद कौन है? It is nothing but T three, जिसका बीस है। बीस मतलब सबसे ज्यादा पीरियड, यानी कि उसकी सबसे कम प्रायोरिटी, तो यहाँ पे टी थ्री है। तो ये हो गई आपकी फिक्स्ड प्रायोरिटीज जो मैंने असाइन कर दी है। मतलब टी वन की सबसे ज्यादा प्रायोरिटी है, उसके बाद टी टू की और फिर लास्ट में टी थ्री की प्रायोरिटी आती है। I hope you are understanding. इस तरीके से मैंने जो प्रायोरिटी है वो असाइन कर दी है। हम्म, अभी यहाँ पे एक चीज समझने की आपको कोशिश करनी है, पीरियड का मतलब आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि वो एक ऐसा पर्टिकुलर टाइम इंटरवल रहता है जिसके बाद एक जॉब अपने आप को पर्टिकुलरली रिपीट करता है, बराबर। अब यहाँ पे जो फेज है इनका इनिशियली नॉट गिवन है, फेज यहाँ पे किसी भी पीरियोडिक टास्क का गिवन नहीं है क्वेश्चन में, तो हम कंसिडर करेंगे सभी का फेज जो है वो जीरो है। सभी का फेज जीरो है मतलब क्या, सभी टास्क के जो पहला जॉब है उसका रिलीज टाइम जीरो है, ये हम कंसिडर करके चलेंगे, ठीक है। तो बाकी सब तो ठीक है, गिवन है। अब उसके अकॉर्डिंग हमारे यहाँ पे ये जो गैंट चार्ट है इसके ऊपर हम शेड्यूलिंग तैयार करेंगे, एक तरीके से देखेंगे कि क्या हम लोगों को वो नेचर जो इस एल्गोरिथम का देखने को मिल रहा है। हम्म, see first of all T one, T two, T three ये हमारे पास अवेलेबल है। इसमें से हाईएस्ट प्रायोरिटी किसकी है? टी वन की है। तो हम क्या करेंगे, पहले टी वन को इधर रख देंगे चुपचाप, टी वन को यहाँ पर रख देंगे, ठीक है। टी वन का एग्जीक्यूशन टाइम कितना है? वन यूनिट का, तो वो सिर्फ एक ही यूनिट कंप्लीट करेगा। बिफोर दिस मैं एक और चीज आपको बताना चाहूंगा कि इसके पीरियड्स को पहले यहाँ पे गैंट चार्ट पे डिफाइन कर देते हैं, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। कैसे? इसका जो पीरियड है वो फोर है, मतलब क्या कि जीरो प्लस फोर यानी फोर, यहाँ पे आपको टी वन वापस रिलीज होगा आपका, यहाँ पे एट दिस इंस्टेंस फोर आप पे टी वन वापस रिलीज होगा, at this instance eight T one वापस रिलीज होगा, at this instance twelve T one वापस रिलीज होगा, at this instance sixteen T one वापस रिलीज होगा। इस तरीके से मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं, यहाँ पे भी T one like this. I hope you are understanding. तो चार चार यूनिट ऑफ टाइम के बाद, चलो सेकंड्स बोल लेते हैं, यूनिट ऑफ टाइम की जगह सेकंड, चार चार सेकंड के बाद आपका जो रिस्पेक्टिव टाइम है टास्क है टी वन वो रिपीट होगा। उसी तरीके से अगर आप टी टू को देखोगे तो टी टू यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे टी टू हर पांच सेकंड के बाद, ये जो पांच है ये क्या है, एक फिक्स टाइम इंटरवल है, इसके बाद उस रिस्पेक्टिव टास्क ने वापस रिलीज होना है। That is what I am trying to tell. यहाँ पे टी टू होगा, फिर वापस से यहाँ पे टी टू होगा और फिर यहाँ पे टी टू होगा। I hope you are understanding this thing, okay. और इसका तो डायरेक्ट बीस है, इसका तो डायरेक्ट बीस है, तो यहां से लेके यहां तक जो है रिस्पेक्टिवली जीरो से लेके ट्वेंटी तक जो मैंने ये बना रखा है, ये पूरा आपका क्या होगा, एक का, एक का यानी कि टी थ्री का ये पूरा पीरियड है टी थ्री का। समझ में आ गया ना, ओके। और इस रिस्पेक्टिव एक पीरियड में वो एक बार एग्जीक्यूट करेगा। ये भी एक नया फंडा है जो मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि कोई भी टास्क उसके पीरियड के अंदर एक ही बार एग्जीक्यूट करता है, फिर चाहे वो पीरियड कितना भी छोटा हो कितना भी बड़ा हो। जैसे कि अभी ये टी वन का पीरियड कितना है, फोर यूनिट्स का है, तो फोर यूनिट्स में वो सिर्फ एक ही बार एग्जीक्यूट करेगा, एक से ज़्यादा बार एग्जीक्यूट नहीं करेगा। मतलब ये जो खिड़की है जीरो से फोर की, इसके बीच में टी वन एक बार एग्जीक्यूट करेगा, जो कि वो कर चुका है। अब इसके आगे की कहानी देखते हैं। तो टी वन एक बार एग्जीक्यूट कर चुका है, वो वापस नहीं कर सकता। तो अभी बचता कौन है, टी टू और टी थ्री। टी टू और टी थ्री में से कौन एग्जीक्यूट करेगा, जिसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है। तो टी टू की प्रायोरिटी टी थ्री से ज़्यादा है, तो टी टू को चलो पकड़ते हैं, टी टू को कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो टी टू को पकड़ा तो उसका एग्जीक्यूशन टाइम कितना है, टू यूनिट्स, दो सेकेंड। तो यहाँ पे टी टू, यहाँ पे पहला सेकंड और टी टू को दूसरा सेकंड, तो दो यूनिट ऑफ टाइम में उसने एग्जीक्यूट कर दिया। ओके, अब टी टू का पीरियड कितना है, पाँच का है, तो उस पांच यूनिट ऑफ टाइम में वो एक ही बार एग्जीक्यूट कर चुका है और उसका एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो चुका है, बिकॉज उसको रिक्वायर्ड थे two units of time for execution, उसका हो गया, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, टी वन हो गया, टी टू हो गया, अब बचता है सिर्फ टी, टी थ्री। भले उसकी लोएस्ट प्रायोरिटी लेकिन फिर भी वो अवेलेबल है, तो उसे हम लोग वेस्ट नहीं होने देंगे, रिसोर्स को आइडल नहीं रखेंगे, ग्रीडी अप्रोच यूज करेंगे और टी थ्री को यहाँ पे लेके आ जाएंगे, ठीक है। तो टी थ्री को यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे हम लोग। टी थ्री के कितने हैं, टी थ्री के यहाँ पे पांच यूनिट ऑफ टाइम है।